लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले कपिल शर्मा इन दिनों अपने बुरे बरताव की वज़े से एक बार फिर सुर्खियों में हैं हाल ही में उन्होंने एक वेबसाइट के एडिटर को गालिया दी थी इसके बाद वो मीडिया के निशाने पर आ गए कपिल के इस बुरे बरताव के लिए उनकी कोई ट्रेस रही सुगंधा मिश्रा ने अचानक मिली सफलता को जिम्मेदार माना है सुगंधा के मुताबिक कपिल रातो रात मिली सफलता को पचा नहीं पाए जिसकी वज़े से आज उनकी ये हालत हुई है एक popular website को दिये interview में सुगंधा ने कहा मैं उन्हें पिछले 12 साल से जानती हूँ कॉलेज में वो मेरे senior थे लोग मुझ से अकसर पूछते हैं कि कपिल किस तरह के इनसान हैं तो मैं कहती हूँ वो अब भी पहले की तरह ही दूसरों की मदद करने और उनके बारे में सोचने वाले शक्स हैं सुगंधा के मुताबिक ये वो कपिल नहीं जिने मैं जानती हूँ उन्होंने मेरी family members से बात की और मुझे मुंबई लेकर आए मुझे लगता है कि अचानक मिली सक्सेस को वो समभाल नहीं पाए